और यार पबजी से तो इंसानियत बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो चुकी है। मेरे टीममेट की आवाज़ सुनो यार, दुख दिखाई दे रहा है। मेरे को लग रहा था यार रो पड़ेगा मेरा टीममेट यहीं पे। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile game play video में। और यार इस मैच से सिर्फ और सिर्फ एक बात साबित होती है कि यार इंसानियत नाम की चीज असली दुनिया का नहीं पता, लेकिन पबजी से ना खत्म हो चुकी है, बिल्कुल खत्म हो चुकी है। और वो सारे गलत सीन आगे जाके देखने को मिलेंगे, लेकिन फिलहाल यार नोवो उतर रखे हैं और यहाँ पे जो भी सस्ती गन मिलती है उसे उठाता हूँ।
ओ भाई लेट भाई को
और जब ये लेट गया था ना, मुझे लगा हो गया अब काम, और मेरा तो नहीं लेकिन हमारे भाई का काम हो जाता है। नॉक कर दिया, सब पे गाने आगे।
आ गया। स्कार ले ले गिराई है।
अब मेरे पे सिर्फ शॉटगन पड़ी है तो इनको लगता है यार मैं हलवा बनाने बैठा हूं यहाँ। पहला बंदा कूदता है उसको पकड़ लिया, दूसरा बंदा भी कूदता है उसको भी पकड़ लिया। यार कोई इज्जत नहीं है शॉटगन की, अंधा रस करे जा रहे हैं। खैर जहां तक मेरे को पता है ये टोटल चार बंदे इधर आए थे, लेकिन पेटी अभी बस दो की बनी है, तीन की बनी है, एक और बाकी है अभी। और इसी के साथ ये गलती से जो बंदे यहाँ आए थे गिने चुने, सबकी पेटी बन जाती है, चारों ठिल जाते हैं। अब यार यहाँ पे तो बहुत भी ठीक से नसीब नहीं हो रहे थे। खैर इसी के साथ नोवो खाली हो चुका है, अब जा रहे हैं दूसरी जगह पे, मिल्टा वगैरह जाना पड़ेगा, कम से कम बंदे तो मिलेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं मिल्टा जाऊं और दबा की गलत सीन हो दोबारा, हम धड़पड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और साइबर क्रिकेट जैसे स्पोर्ट्स और ई स्पोर्ट्स पे भी बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको मिलता है सात हजार रुपये तक का बोनस आपके पहले डिपॉजिट में, अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो कि कमेंट सेक्शन में होगा। साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ का शौक है आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
नौ पे एक राइट में था थोड़ा उसको।
और यहाँ आते ही मैं एक हद से ज़्यादा, हद से ज़्यादा सस्ते घर पे घुसता हूँ। ये तो घर भी नहीं है।
नहीं ये ढूंढना पड़ता कहाँ पर है?
और उस सस्ते घर में यार मैं तो बच जाता हूँ, लेकिन हमारे भाई को पकड़ लिया जाता है और पेटी भी बना दी। और ये सारे बंदे मेरे ख्याल से एक ही टीम के थे, मतलब महँगे घर पे एक बंदा, बगल वाली दीवार पे दूसरा बंदा, और हम बीच में फंसे पड़े हैं एक सस्ते घर पे। मैं घर क्यों बोल रहा हूँ इस जगह को? खैर इसी के साथ मिल्टा भी खाली हो जाता है और यार मेरे को कहीं और ही भागना पड़ेगा अब।
अबे मुझे लगा यहाँ की साइड अंदर की साइड है वो। मुझे सुना था ऊपर है वो। वापस को देख रहा था मैं।
और जैसा कि मैंने पहले ही बोला था, ये लगना लगाना यार अपनी पेटी बनवाता है। हमारे भाई को लगा बंदे बस दीवार की तरफ हैं, घर पे कोई नहीं बैठा है, और घर वाले बंदे ने ऊजी पेली और दीवार वाले ने यार बैरल पटका दी, बिल्कुल घेर की पेटी बनाई गई है। खैर इसी के साथ ये जगह खाली हो जाती है और इसके बाद मेरे को मिल्टी रैली जाना पड़ता है। देख रहे हो मतलब किल के लिए क्या नहीं करना पड़ता जिंदगी में। नोवो उतरा, नोवो के बाद ब्रिज पार करके मिल्टा गया, उसके बाद दोबारा से ब्रिज पार करके मैं इधर आता हूँ ये सोच के कि यार दबा के किल मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आके ना एक ही चीज मिलती है, वो है निराशा।
ठीक है स्काई
अब यहाँ से देखो मेरे को कद्दू कुछ नहीं दिख रहा होता ठीक से, लेकिन मेरे को जलती आग दिखाई दे रही थी, वो भी बंदों पे जलती आग। मैं सोचता हूँ यार क्या सीन हो गया इधर पे, और देखो सीन क्या हुए होते हैं।
हाँ मार दिया उसने को मार दिया। तीन गोली लगी उसे मर क्यों नहीं रहा? भाई जी जी भाई उसने तीन मौत से
इस डीरॉप के पीछे टोटल चार बंदे होते हैं, पूरे के पूरे चार बंदे। अगर आप पीछे करके किल फीड देखोगे ना, इनका अपना टीममेट ही सबको पेल देता है। यार बेटियाँ देखो।
ओ भाई किंग आर्यन।
भाई साहब इतना लास्ट है ब्रो ड्रॉप के लिए यार। तो अपने टीममेट को देख रहे हो यार। टीममेट को ही मार दिया आपने।
और यार पबजी से तो इंसानियत बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो चुकी है। मेरे टीममेट की आवाज सुनो यार, दुख दिखाई दे रहा है। मेरे को लग रहा था यार रो पड़ेगा मेरा टीममेट यहीं पे। एक बंदे ने चार की पेटी बना दी, किसी ने यार जलती बोतल में आग फेंकी, किसी ने नेड पेल दिया। आखिर में बस एक आखिरी बंदा बाकी था जिसको यार पेलने में घंटों लग गए, लेकिन ठिला तो सही। एक सस्ते ड्रॉप के लिए यार क्या क्या कर दिया इन्होंने। वैसे सस्ता नहीं था यार, मतलब ग्रोजा और ए डब्ल्यू मिल गई, शायद मैं भी यही करता। खैर जो भी सीन हो, मेरा यहाँ पे घाटा ही हुआ है। अब गन महँगी मिली है, लेकिन यार किल बहुत कम हो चुकी है। तीन बंदे आँखों के सामने ठिल गए। खैर उसके बाद मैं वहाँ से निकल पड़ता हूँ, जा रहा हूँ पोचंकी की तरफ। और यार यहाँ पे मेरे से पूछताछ की जाएगी। मतलब यार देखो, अब सोलो स्क्वाड खेल रहा हूँ और जब भी सोलो स्क्वाड खेलते हो ना, ज़्यादातर पूछताछ हो ही जाती है। देखो आप सीन।
एंड में देखो ये बंदा है।
और इसे कहते हैं जोश में बेहोशी खो बैठना। मैं पीछे खड़े होके मारे जा रहा हूं गोलियां और इनको खबर तक नहीं है। और जो भी मिलिट्री एरिया में मैं किल ले नहीं पाया ना, वो सारी किल यहाँ पे उठानी होंगी, क्योंकि दो दो टीम बैठी है।
क्या
और यहाँ पे खड़े बंदे तो मेरे से ढिलते नहीं है नेट से, तो मैंने सोचा यार कम से कम नौ बंदे को तो पेल दूं। और वो जो सैक के अंदर बंदा घुसा था ना यार, उसकी किस्मत गलत चल रही थी। भाई को लगा यार सैक में घुस जाता हूँ, कोई नहीं देखेगा, जिंदगी भर बिता दूंगा। लेकिन मैं वहीं बाहर पे खड़ा होता हूँ तो नेट से वो ठिल गया कैसे तैसे। और अब एक और बंदा यहीं छत पे बैठा पड़ा है। मैं सोचता हूँ यार डेढ़ I Q use करूंगा, लेकिन उसको पहले से पता होता है, तो मेरे को यहीं से हमला करना पड़ेगा।
और जब भी कोई बंदा नॉक होके आपकी तरफ देखता रहे ना, तो यार बहुत ही कम, बहुत ही कम ऐसा होता है कि उसका टीममेट आता है उसे बचाने। और इस भाई का भी कोई नहीं होता यहाँ आसपास, तो भाई हमसे ही बात करते हैं।
हेलो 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 भाई सोलो स्क्वाड खेल रहे हो क्या?
हाँ।
भाई तुम यूट्यूब यूट्यूब पर चलते हो क्या कुछ? यूट्यूब यूट्यूब बनाते हो क्या?
यार यूट्यूब में चलना और यूट्यूब बनाना कैसे होता है, मैं तो ये अपनी सस्ती वीडियो बनाता हूँ। खैर जो भी सीन हो, भाई को लगता है यार कि सोलो स्क्वाड खेलना है, कुछ तो सीन होगा। मैं बोलता हूँ हाँ यार बस नाम सर्च करके देखो, क्या पता मिल जाए ज़िंदगी में। खैर इसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा और इंतजार करता हूँ किसी के आने का, लेकिन यार कद्दू कोई नहीं आता यहाँ से। तो करना क्या है, दोबारा से इधर उधर भटकने का टाइम आ गया है। यार सही में दिल में ना चैन मिल जाता है जब एक ही जगह पे एक दो स्क्वाड एक साथ मिल जाए, नहीं तो आधी जिंदगी मेरी पबजी में गाड़ी चलाते हुए कटती है। इधर से उधर चलाओ, उधर से उधर चलाओ, फिर बंदे नहीं मिलते। और इस मैच में भी यार कोई चाहता ही नहीं है, कोई चाहता ही नहीं था कि मेरी तीस किल हो जाए जिंदगी में। यहाँ पे भी उनतीस पे आके अटक जाता हूँ यार, दिल पे दुखता है ये चीज।
आना बैठे
और उधर आगे गाड़ी में बैठ के फुल टाइम पास चल रहा है, मेरे ख्याल से यार तेल वगैरह भर रहे होंगे। खैर दो बंदे मैं नॉक कर चुका हूँ, टाइम आ गया है रस रुस करने का, और स्मोक भी बन चुका है इधर पे। और स्मोक में एडजस्ट करने की पूरी कोशिश रहती है मेरी, लेकिन यार कोई ठिलता नहीं। मेरे ख्याल से साइड में बैठे हैं। और ये देखो यार एक अलग तरीके का नेड, जिंदगी में शायद पहली बार फेंक रहा हूं ऐसा।
ओ फट गया। लग तो नहीं रहा था मुझे।
और अगर आपको मेरे टीममेट की आवाज बहुत धीमे आई ना, तो मैं बताता हूं उसने क्या बोला। भाई बोलते यार ओ फट गया, लग तो नहीं रहा था मुझे। मतलब यार चाहे फटे तो भी मजाक बनता है, नेट ना फटे तो भी मजाक बनता है। यार नेट से पूरी लॉबी भी खाली कर दूंगा ना यार, तो भी मजाक ही बनेगा। खैर यहाँ पे पता चलता है कि इस घर पे भी एक बंदा ऊपर बैठा पड़ा है, और पता चलता है ये किसी और टीम का ही है।
ऑल डेड हाँ अंदर गया था मुझे।
और यही दो घर के अगल बगल दो टीम के बंदे बैठे पड़े हैं। और यार जब तक मैं आया नहीं ना, कोई लड़ाई नहीं कर रहा है। कैंपिंग मतलब दबा के बिछाई थी इस वाले बंदे ने। और अब एक आखिरी बंदा बाकी है। और आखिरी बंदे को पेलने में कोई दिक्कत नहीं होती। मेरे ख्याल से गरोजा की सिर्फ और सिर्फ एक गोली लगी, वो भी सीधा सर पे। भाई का काम एक गोली में ही हो जाता है। अब देखो यार, मेरा स्प्रे सस्ता है तो ज़्यादा चलानी पड़ती है, क्योंकि बच के निकल लेगा तो दुख बहुत होगा। खैर इसी के साथ ये जगह खाली होती है। मैं सोचता हूँ कि चलो भाई ठीक ठाक बंदे ठिल चुके हैं, आराम से बढ़िया किल कर सकता हूँ। और यहाँ से मैं पूरे जोश में खुश होके आगे की तरफ निकलता हूँ। लेकिन यार गलत सीन होते टाइम नहीं लगेगा आगे। और इन बंदों को लगता है यहाँ पे ससुराल विमल का चल रहा है, ऊपर बैठ के बिल्कुल मजे से हमारी लड़ाइयाँ देख रहे थे और अब गोली चला रहे हैं। और वो बंदा अभी तक नॉक होके पेटी बन जानी चाहिए थी उसकी, लेकिन यार सस्ता स्प्रे है, अब क्या ही किया जा सकता है। अब दो बंदे ऊपर की तरफ गए हैं और ऊपर की तरफ घनी घनी घास पड़ी है। तो यार आपको भी पता है, मेरे को भी पता है क्या सीन होने वाले हैं। हर कोई सांप बन जाएगा और मेरे को ठीक से भी नहीं पता कि बंदे हैं कितने, दो तो कम से कम है यहाँ पे।
अरे
अब यहाँ पे सांप तो थे पूरे के पूरे दो, लेकिन खड़ा एक ही हुआ, एक ही सांप खड़ा हुआ। तो दूसरे सांप को ढूँढने के लिए मैं निकल पड़ता हूँ। अब देखो वो दूसरा सांप मेरी नजरों के सामने थोड़ा नीचे की तरफ भगा था, लेकिन यार यहाँ पे दिखाई नहीं देता। टेंशन मतलब बाद में जाके दिखाई देगा, और कहाँ पे दिखाई देगा आप खुद देखना। अब मेरे को एक बंदा तो मिलता है, लेकिन यार ये वो वाला सांप नहीं था, क्योंकि मेरे को नहीं लगता वो सांप वहाँ से खड़ा होके जोन की बाहर की तरफ भगने को लगेगा। नहीं यार, वो कहीं उल्टी जगह पे ही भगा है। अब यहाँ पे दो बंदों को नॉक करके मैंने पेटी बनाई, लेकिन वो आखिरी सांप जो नीचे भगा था वो मिलता नहीं है। तो मैं उस पहाड़ को छोड़ के, उस बंदे को भूल के, उस सांप को भूल के इस तरफ आता हूँ और इस तरफ आके यहाँ पे वो सांप मिलता है। अब उस भाई ने वहाँ से यहाँ कब छलांग लगाई यार, मेरे समझ के पार है।
ये रास्ता। ये वही है।
और जितना मेरे को पता है यार, ये वही सांप होता है जो उधर दूसरी पहाड़ी पे सांप बना था। यार कैसे कर लेते ये लोग, आंखों के सामने से गायब हो जाएंगे, आंखों के सामने लेट जाएंगे, खतरनाक टाइप का खेलते हैं बिल्कुल। और अभी एक खतरनाक बंदा मिला है, लेकिन अभी के अभी एक और खतरनाक बंदा मिलेगा, और ये तो यार हद से ज्यादा, हद से ज्यादा खतरनाक होता है। और यही वाला बंदा चाहता नहीं है कि मैं जिंदगी में तीस किल कर लूं, यही ट्वेंटी नाइन पे अटकाऊं। इस बार भी नहीं हो पाएगा तीस। और हमारे ये भाई जैसे तैसे भग भगा के उस सैक में घुस जाते हैं, और यार वो सैक जोन के बाहर है, और इसको पेलने के लिए मैं क्या नहीं करता। मैं जोन के बाहर रुकता हूं, मैं बस इंतजार करता हूं कि ये यार वहां से निकले या फिर मुंडी दिखा दे, एक बार को मुंडी दिखा दे, मैं ए डब्ल्यू एम पटका दूं। तो यहाँ पे मैं गाड़ी रोकता हूँ, चाहे कोई भी सांप बनाओ अगल बगल, मैं इंतजार करता हूँ इसका।
दूसरा
और यार वो बंदा ठीपी भी लेके ठिलने को तैयार है, लेकिन बंदा कोशिश भी नहीं करेगा जोन में घुसने की। तो मैं क्या करता हूँ यार, देखो मैं हर टाइप मान जाता हूँ, क्योंकि यार बाकी बंदे भी पेलने हैं, इसके चक्कर में कब तक रुकेंगे।
फुल हो गया काम।
मतलब बंदे को मंजूर है जोन से ठिलना, उसको मंजूर है यार जोन आए वो बगैर गोली चलाए ठिल जाए जिंदगी में, लेकिन भाई पीक नहीं करेंगे यार, कम से कम समोक बना के भगने की कोशिश कर लेता, क्या पता बच भी जाता। और बंदा तब गोली चलाता है जब मैं नेड करने की कोशिश कर रहा हूं। बहुत ही बढ़िया। और यहां पे मैं एक बंदे के पीछे पड़ा हूं, लेकिन इस घर के अंदर चार चार बंदे बैठे पड़े हैं। मैं पहले क्यों नहीं आया इस घर के पास?
हाँ दोबारा से 29 किल गेम प्ले। और मेरे को अभी याद आया कि मैं उस घर के पास पहले क्यों नहीं गया। तो सीन क्या होता है यार, मैं खोलता हूँ अपना मैप। अब नशे में तो मैं था नहीं, लेकिन यार मेरी बात को कौन मानेगा, मेरी हरकत ही ऐसी होती है। मेरे को लगा यार ये घर तो जोन के बाहर है, मैंने इसके बगल में गाड़ी घुमाई तक नहीं। अब यार अगर मैं पहले आता ना इस घर के पास, तो वो सांप वाला बंदा मेरे को देख के वहां टीपी पे लेके नहीं बैठता, वो जोन में आता और क्या पता मैं उसे पेल देता जोन में आके। लेकिन यार जब किस्मत में उनतीस किल ही लिखा हो, नहीं 29 को उनतीस ही कहते हैं शायद, 29 के लिए लिखा हो तो यार 29 के लिए होती है। क्या ही किया जा सकता है यार, कोशिश मैंने पूरी की लेकिन हो ना सका तीस किल। खैर आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते मेरे ये सस्ते सपरे और यार उस बंदे के लिए जो जून से ठिल गया, भाई ने किल नहीं दी मेरे को यार। इन सब गलत सीन के लिए लाइक ठोकना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले, मिट्टी दिल इंसान गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई डेली नोनो लाइफ पे लाइव स्ट्रीम वगैरह करता है रात के 9 बजे से, अगर कोई गलत सीन ना हो तो। तो यार वहाँ पे फॉलो पेलना मत भूलना यार, उस ऐप की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में, डाउनलोड करो और बस नाम सर्च कर देना भाई का। और यार जाते जाते एक एक्सपेक्ट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक भी कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।